सल्मान खान का विवादित शो बिग बॉस 18 दिन पर दिन रोमान चक होता जा रहा है। मेकर्स दर्शकों को शो से बांधे रखने के लिए पूरी कोशिश में लगे हुए हैं। घर में कैद कंटेस्टिंट भी अपने गेम से फैंस को इंप्रेस करने में लगे हुए हैं। इस बीच अपने बीते एपिसोड में देखा था कि राशन के चक्कर में अविनाश मिश्रा और करणवीर महरा का जगड़ा शान्त होने का नाम नहीं ले रहा है। जिसमें देखा जा सकता है कि शृतिका और करणवीर महरा सोफे पर बैठ पर आपस में बातचीत कर रहे हैं। लेकिन तभी करणवीर कुछ बोलते हुए इमोशन हो जाते हैं। प्रोमो में करण बोलते नजर आ रहे हैं कि म मुझे ये एहसास हो रहा है कि मेरे अंडर काबिलियत नहीं है एक परिवार को जोड़ के रखने की। मैं यहां आया तो मुझे लगा कि मैंने यहां एक परिवार बना लिया है लेकिन ऐसा नहीं है। मेरा परिवार था ऐसा ही लेकिन मैं उन्हें होल नहीं कर पाया। ये बोलते बोलते करण के आखों में आसु आ जाते हैं। खैर बता दे कि करण वीर महरा खत्रों के खिलाडी 14 जीतने के बाद बिग बॉस 18 में आये हैं। घर में अविनाश मिश्रा के साथ उनका अक्सर जगडा देखने को मिलता रहता है। दोस्तों अगर आपको हमारा वीडियो अच्छा लगे तो उसे लाइक करे शेर करें। और ऐसी ही दिल्चस्त जानकारी पाने के लिए हमारा चैनल फॉलो करें।